आपको बैंक बीच के ऊपर एनालिसिस करके बताने वाला हूँ कि आने वाले ट्रेडिंग सेशन में बैंक बीच के ऊपर क्या मूवमेंट देखने को मिल सकती है। अभी यहाँ पे ट्रेडिंग सेशन में देखोगे, लाइव मार्केट के अंदर देखोगे तो बैंक बीच के अंदर बहुत ज़बरदस्त गिरावट देखने को मिल रही है। बॉटम से देखोगे तो बहुत अच्छा मुनाफा आपको ये बैंक बीच ने दिया हुआ है और अच्छी वॉलेटिलिटी बैंक बीच में हमेशा आपको देखने को मिलती है। आप यहाँ पे निफ्टी बीच के साथ भी ट्रेडिंग करते हो तो एक स्विंग ट्रेड यहाँ पे शॉर्ट टर्म ट्रेड भी आप बैंक बीच के साथ भी जरूर कर सकते हो और ऑलरेडी बहुत लोग कर रहे हैं। तो बहुत लोगों का कमेंट्स आया था कि बैंक बीच के ऊपर एक वीडियो बनाया तो जरूर ये वीडियो बनाने की कोशिश करूँगा। बैंक बीच किसके ऊपर परफॉर्म करता है आपको पता होना चाहिए। बैंक बीच किसके ऊपर परफॉर्म करता है, बैंक बीच बैंक निफ्टी का जो इंडेक्स है उसके ऊपर परफॉर्म करता है। इंडेक्स के ऊपर टॉप टेन जो स्टॉक है उसके ऊपर उसका इन्वेस्टमेंट है। तो समझ लीजिए बैंक निफ्टी जैसे जितना इंडेक्स मूवमेंट करेगा वैसे बैंक बीच के अंदर आपको प्रॉफिट मिलेगा। तो बैंक बीच के अंदर आप शॉर्ट टर्म में अच्छा प्रॉफिट गेन कर सकते हो, लॉन्ग टर्म में भी प्रॉफिट गेन कर सकते हो, अच्छा खासा यहाँ पे आपको रेगुलर इनकम भी जनरेट कर सकते हो। मैंने बहुत सारे ऑलरेडी स्ट्रेटजी बना के रखी है बैंक निफ्टी बैंक बीच के ऊपर, वो स्ट्रेटजी आप जरूर चेकआउट कर सकते हो। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा या प्लेलिस्ट में आपको जरूर देख सकते हो। फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो कोशिश करिए चैनल को सब्सक्राइब करने की। डेली बेस के ऊपर इंट्राडे लेवल चाहिए तो टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन करिए। मैं आजकल थोड़ा सा लाइव आने की भी कोशिश कर रहा हूँ। लाइव मार्केट में आपको कुछ यहाँ पे टेक्निकल एनालिसिस, कुछ स्टॉक का भी एनालिसिस करके बताने की कोशिश कर रहा हूँ, तो वो भी आप ज्वाइन कर सकते हो। आप टेलीग्राम चैनल यहाँ पे चैनल सब्सक्राइब करोगे तो आपको एक नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए। नोटिफिकेशन ऑन करोगे तो जब भी मैं यहाँ पे मार्केट के अंदर यहाँ पे आने की कोशिश करूँगा तो ज़रूर आपको एक टेक्निकल एनालिसिस का ज़रूर हेल्प मिलेगा। अभी यहाँ से करेक्शन की बात करते हैं, यहाँ पे बैंक निफ्टी के ऊपर करेक्शन कितना मिला और यहाँ से जो अभी लेटेस्ट रैली चली वो कितना परसेंट की रैली चली। अभी जो लेटेस्ट रैली चली है वो थर्टी परसेंट के आसपास रैली चली है। बॉटम से देख लीजिए बत्तीस हज़ार के आसपास यहाँ पे ये अपना इंडेक्स ट्रेडिंग कर रहा था और फोर्टी टू का हाई लगा के आया। लगभग लगभग दस हज़ार पॉइंट की मूवमेंट आपको यहाँ पे देखने को मिली है। रही बात आने वाले ट्रेडिंग सेशन में क्या हो सकता है, देखो मैं यहाँ पे आपको सिंपल यहाँ पे बताने की कोशिश करूँगा। इंडेक्स कभी जीरो होने वाला नहीं है, ये ध्यान में रखिए। इंडेक्स यहाँ पे मूवमेंट करता है, दस बीस परसेंट ऊपर जाता है तो वहाँ से करेक्शन तो बनता ही है। कोई भी इंडेक्स हो एक करेक्शन तो बनता ही है। आप ये स्टॉक मत सोचिए कि स्टॉक हमेशा ऊपर जाते रहेंगे तो वैसे भी इंडेक्स ऊपर जाता रहेगा, ऐसा नहीं होता। इंडेक्स ऐसा धीरे धीरे गिरेगा, फिर ऊपर जाएगा, फिर नीचे आएगा, फिर ऊपर जाएगा, अपने हाई को काटते हुए ऊपर जाएगा, धीरे धीरे हमेशा ऊपर जाता ही रहेगा। इसका ट्रेंड हमेशा अप ट्रेंड ही मिलेगा। शॉर्ट टर्म में जो गिरावट मिलती है उसका आपको फायदा आपको शॉर्ट टर्म में स्विंग ट्रेड के थ्रू उठा सकते हो। तो आप यहाँ से आप होल्डिंग बेस शॉर्ट टर्म में गिरावट आती है तो बाय करिए, ऊपर जाता है तो बेच दीजिए। हर पाँच पाँच परसेंट की गिरावट पे भी आप इंडेक्स के ऊपर बाय कर सकते हो, मतलब निफ्टी बीच को बाय कर सकते हो। ये स्ट्रेटजी आप अप्लाई करके हर पाँच पाँच परसेंट के गेन के ऊपर आप प्रॉफिट भी बुक कर सकते हो। ये स्ट्रेटजी रेगुलर आप जनरेट कर सकते हो प्रॉफिट, और ये किसी महीने में प्रॉफिट नहीं दिया तो नेक्स्ट महीने में आपको जरूर प्रॉफिट देगा। निफ्टी बीच के ऊपर ये स्ट्रेटजी बिल्कुल प्रॉफिटेबल है, हंड्रेड परसेंट प्रॉफिट देती है। किसी महीने में प्रॉफिट नहीं मिला तो आपको घबराने की जरूरत नहीं है। ये स्ट्रेटजी आप बैंक बीच के ऊपर भी यूज कर सकते हो। बैंक, बैंक बीच एक इंडेक्स है, इंडेक्स हमेशा ऊपर जाता है, लेकिन गिरावट आती है तो उसका फायदा आपको उठाना आना चाहिए। अभी मैं यहाँ पे एग्रीगेट कितना परसेंट मान के चलता हूँ तो आप कोरोना के बीच में देखोगे तो लगभग लगभग चालीस से पैंतालीस परसेंट का करेक्शन आपको, हाईएस्ट करेक्शन आपको इंडेक्स के ऊपर देखने को मिला, हाईएस्ट करेक्शन।
हाईएस्ट करेक्शन मतलब 2008 के बीच में जो करेक्शन आया था वो 40 से लेकर 60 परसेंट का करेक्शन आया था। वो करेक्शन अभी यहाँ पे 12 से लेकर 13 साल बाद आपको देखने को मिल रहा है। वो करेक्शन अभी ऑलरेडी हो चुका है। तो ऐसा इतना बड़ा करेक्शन आपको बार बार नहीं मिलेगा। नॉर्मल 15 से लेकर 20 परसेंट से लेकर 30 परसेंट एग्रीगेट में मान के चलता हूँ, इतना करेक्शन एक हेल्दी करेक्शन आपको हमेशा मिल सकता है। तो इतना करेक्शन आपको मिलता है तो आपके पास एक कैश अमाउंट होना चाहिए, उतना नीचे आता है तो एवरेज करने की एबिलिटी आपके पास होनी चाहिए, इंडेक्स के ऊपर काम कर रहे हो तो। अभी टॉप से कितना परसेंट करेक्शन हुआ यहाँ पे देख लीजिए, एक यहाँ पे बैंक बीच के ऊपर इंडेक्स के ऊपर देखना जरूरी है। तो यहाँ से 9 परसेंट का आसपास करेक्शन हो चुका है। मैं कितना बोला यहाँ पे 20 परसेंट का एग्रीगेट एक करेक्शन हेल्दी करेक्शन मानता हूँ, मैक्सिमम 20 परसेंट। तो यहाँ से मैं 20 परसेंट मैक्सिमम मान के चलता हूँ इंडेक्स के ऊपर। तो यहाँ से इंडेक्स कितना आ सकता है, लगभग लगभग ये तैंतीस हज़ार तक आ सकता है, उससे ज़्यादा नहीं आएगा। आप समझ सकते हो कि मैं इंडेक्स को क्यों पहले चेक किया, क्योंकि इंडेक्स को हमको चेक करना जरूरी है, तभी हम बैंक बीच के ऊपर इन्वेस्टमेंट करेंगे। अभी यहाँ पे बैंक बीच के ऊपर जो यहाँ से लेटेस्ट हाई लगा है वो कितना परसेंट का रैली दिया आपको वो भी देखना जरूरी है, क्योंकि ये एक इंडेक्स के ऊपर जितना आपको रिटर्न मिला उतना यहाँ पे भी आपको देखने को मिलेगा। लगभग यहाँ पे 28 परसेंट के आसपास आपको रिटर्न देखने को मिला। 28 परसेंट एक हेल्दी यहाँ पे प्रॉफिट हो जाता है। ऐसे मार्केट में आपको 28 परसेंट रिटर्न दे रहा है, उतना और क्या चाहिए। उसके बाद अभी जो लेटेस्ट करेक्शन देखने को मिल रहा है वो कितना परसेंट का हो चुका है, तो लगभग लगभग यहाँ पे 9 से लेकर 10 परसेंट का करेक्शन हो चुका है। तो यहाँ से आप सीएमपी रेट से बिल्कुल बाय करके चल सकते हो। टॉप से हमेशा 10 परसेंट का करेक्शन आपको मिल रहा है तो फर्स्ट बाइंग आपको जरूर कर लेना चाहिए। फर्स्ट बाइंग अभी आप सीएमपी रेट से कर सकते हो। Three ninety, three eighty eight के आसपास अभी प्राइस चल रहा है, यहाँ पे थ्री एटी एट के आसपास प्राइस चल रहा है। बिल्कुल अभी आप फ्रेश बाय करके चलिए, फर्स्ट बाइंग आपकी जरूर होना चाहिए। किसी ने टॉप पे लिया होगा यहाँ पे 420 के आसपास, तो आप यहाँ पे पोजीशन ऐड कर सकते हो 390 के आसपास, तीस रुपये की गिरावट आपको मिल रही है। रही बात यहाँ से 20 परसेंट का करेक्शन मिलता है तो कितना आ सकता है, ये 20 परसेंट का करेक्शन आता है तो लगभग लगभग 340 के आसपास आ सकता है। आएगा नहीं आएगा मुझे भी नहीं पता, आपको भी नहीं पता। हम स्ट्रेटजी को फॉलो करेंगे या स्ट्रेटजी को फॉलो करोगे तो आपको जेन्युइन तरीके से प्रॉफिट मिलेगा, रेगुलर इनकम भी मिलेगा। एक 20 परसेंट करेक्शन मैं हेल्दी करेक्शन मानता हूँ। अभी आप यहाँ पे 10 परसेंट आ चुका है, एक बाइंग कर लीजिए, नेक्स्ट बाइंग और 5 परसेंट के पास और नेक्स्ट बाइंग और 5 परसेंट के आसपास करना है। मतलब 20 परसेंट का करेक्शन मैं यहाँ पे मान के चलता हूँ। इतना बड़ा करेक्शन आपको बार बार नहीं मिलेगा। इसके पहले वाला करेक्शन जो मिला था वो कितना परसेंट का करेक्शन मिला था वो भी देख लेते हैं। यहाँ से जो करेक्शन आई थी लगभग लगभग 17 परसेंट का करेक्शन आया था। उसके पहले वाला जो करेक्शन आया था वो कितना परसेंट का करेक्शन आया था देख लीजिए, वो भी 18 परसेंट का करेक्शन आया था। इसके पहले वाला जो करेक्शन आया था वो कितना परसेंट का आया था वो भी देख लेते हैं। तो इन एन एवरेज यहाँ पे 18 परसेंट का ये भी है। और जो रैली दी थी वो कितना परसेंट की रैली दी थी वहाँ पे भी फोकस करता हूँ। जब भी इसका करेक्शन आया रेजिस्टेंस से लिया तो इसने 19 से 20 परसेंट का करेक्शन दिया हुआ है। और जब भी इसके अंदर बढ़िया रैली चली तो वो ऑलमोस्ट यहाँ पे देख लीजिए 30 से 40 परसेंट की रैली चली है। तो रैली बड़ी देता है और करेक्शन आपको 20 से 15 परसेंट का करेक्शन आपको देखने को मिलता है। तो एक करेक्शन मैं यहाँ पे 20 परसेंट का मान के चलता हूँ तो आपके लिए गोल्डन अपॉर्चुनिटी बनता है। यहाँ पे भी देख लीजिए 20 परसेंट का करेक्शन आपको देखने को मिल रहा है। तो इन एन एवरेज मैं मान के चलता हूँ यहाँ पे 20 परसेंट का करेक्शन आपको बैंक निफ्टी हमेशा देगा।
तो 20% एग्रीगेट होता है, 10% ऑलरेडी हो चुका है, 10% और आ सकता है। तो आपको बिल्कुल यहाँ पे मैंने समझाने की कोशिश किया कि बैंक बीच के ऊपर आपको आने वाले दिनों में क्या करके चलना चाहिए और कैसे बाइंग करना चाहिए। अभी बिल्कुल सपोर्ट के आसपास है, बिल्कुल आपके लिए बाइंग बनता है। यहाँ से एक 10% का करेक्शन ऑलरेडी हो चुका है, 5-10 रुपये ऊपर नीचे आएगा, उससे ज़्यादा नहीं आएगा। आता भी है तो घबराने की ज़रूरत नहीं है, अपना प्लानिंग के साथ इन्वेस्टमेंट करिए। प्लानिंग के साथ इन्वेस्टमेंट करोगे तो कभी भी लॉस नहीं होगा। आप यहाँ पे एक बैंक बीच के साथ इन्वेस्टमेंट करते हो तो इंट्राडे मत करिए, क्योंकि यहाँ से पैसे कमा लोगे, इंट्राडे से लॉस करोगे, ओवरऑल आपको रिजल्ट जीरो मिलेगा। देखो यहाँ पे आपको ईटीएफ एक स्मॉल इन्वेस्टमेंट, बड़ा इन्वेस्टमेंट करते हो तो यहाँ पे रेगुलर इनकम बना सकते हो, लेकिन बड़ा अमाउंट आपको नहीं मिलेगा। एक दिन के अंदर दस हज़ार, बीस हज़ार, पच्चीस हज़ार का प्रॉफिट नहीं मिलेगा, लेकिन यहाँ पे मंथली रिजल्ट निकालोगे तो ओवरऑल आप प्रॉफिट में निकलोगे। तो इस तरीके से आपका प्लान है तो आप इक्वल बैंक बीच, nifty bees के साथ, ईटीएफ के साथ जरूर जा सकते हो। ईटीएफ कभी जीरो होने वाला नहीं है और ईटीएफ के साथ आपको रेगुलर पैसा बनना ही बनना है। किसी महीने में 30 दिन 40 दिन के बीच में नहीं पैसा बना तो घबराने की जरूरत नहीं है। नेक्स्ट महीने में मार्केट का ट्रेंड चेंज होगा तो आपको पैसा जरूर देगा। तो इस तरीके से प्लान सेटअप करिए। और यहाँ से मैंने बताने की कोशिश किया कि यहाँ से फर्स्ट बाइंग बिल्कुल बनता है 383 से लेके 390 के बीच में आप कभी भी बाइंग कर सकते हो। और यहाँ से और एक 5% नीचे आता है तो 360 की नेक्स्ट बाइंग रहेगी, और यहाँ से नीचे आता है तीन सौ साठ, तीन सौ चालीस का नेक्स्ट बाइंग रहेगा। टारगेट क्या रहेगा आपके बाइंग रेट से? फर्स्ट टारगेट रहेगा 5% फर्स्ट टारगेट, और आपके बाइंग रेट से नेक्स्ट टारगेट रहेगा 10%, क्योंकि 30% की रैली देता है तो एवरेज कॉस्ट में मान के चलता हूँ तो 15% भी आपके बाइंग रेट से ऊपर जाता है तो 10% आप ईजिली निकाल सकते हो बैंक बीच के ऊपर। तो उम्मीद करता हूँ इस वीडियो के अंदर जो जानकारी दिया बिल्कुल समझ गए होंगे। और मैं क्यों बैंक बीच प्रेफर करता हूँ ये भी बताने की कोशिश किया, क्योंकि बैंक बीच एक इंडेक्स के ऊपर पैसा लगता है, टॉप 10 कंपनियां हैं जो बैंकिंग सेक्टर की है उसके ऊपर पैसा लगता है, तो आपको बैंकिंग सेक्टर के बैंक बीच के साथ जरूर जाना चाहिए। और अभी भी प्लान है आपका तो अभी भी यहाँ पे अच्छी खासी करेक्शन हो चुकी है। मैं ये नहीं बोला हूँ कि 10% ही गिरेगा, 20% तक का मैं यहाँ पे एवरेज कर लिया है। 20% से भी ज़्यादा गिरता है तो भी आपके पास बैकअप आपके पास होना चाहिए। रही बात यहाँ पे फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो, कोशिश करिए चैनल को सब्सक्राइब करने की, क्योंकि मैं इंट्राडे लेवल टेलीग्राम चैनल पे प्रोवाइड करता हूँ, वो भी आप ज्वाइन कर सकते हो। और एंजल के साथ जरूर आप डीमैट अकाउंट ओपन करिए। Angel one of the best अभी प्लेटफॉर्म है, बहुत अच्छा मार्जिन प्रोवाइड कराता है, होल्डिंग बेस भी मार्जिन प्रोवाइड कराता है, फाइव एक्स की मार्जिन आपको मिलेगी, वो भी लॉन्ग टर्म करना है तो लॉन्ग टर्म भी आप कर सकते हो फाइव एक्स मार्जिन के साथ। एक बीस हज़ार रुपये का अमाउंट से आप 1 लाख का माल उठा सकते हो। अधिक जानकारी के लिए आप मोर इन्फॉर्मेशन के लिए आपको nine seven nine seven double seven three two one nine के ऊपर मुझे कॉल कर लीजिए रिगार्डिंग टू मार्जिन। और मार्जिन के थ्रू आपको कैसे ट्रेडिंग करना है, इन्वेस्टमेंट कैसे प्लान सेटअप करना है, कौन से स्टॉक के साथ आपको लॉन्ग टर्म करना है, कौन से स्टॉक के साथ आपको जाना चाहिए, वो भी मैं यहाँ पे डिस्कशन करने की कोशिश करूँगा। जो मेरे साथ डीमैट अकाउंट ओपन करेंगे उसके लिए ये ऑफर रहेगा। मिलते हैं नए वीडियो नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।